हेलो दोस्तों तो ये देखिए इतनी गर्मी में हम कैसे दही जमाएँगे और वो भी परफेक्ट नो फेल दही। देखिए मैं मिट्टी की हांडी में दही जमा के आपको दिखाऊँगी। तो इसकी पूरी वीडियो देखना कि दही कैसे जमे, इतनी थिक आपकी दही जमेगी, वो भी नॉर्मल दूधों से। ये नहीं कि पूरा थैली के दूध से, पैकेट के दूध से नहीं, नॉर्मल घर के दूधों से मैंने इतनी अच्छी दही जमाई। जो रेगुलर दूध देते हैं ना दूध वाले, उनके दही से अगर आप थैली वाले से जमाएँगे तो इससे भी बेस्ट जमेगी। तो चलिए इसकी सारी टिप्स मैं आपको बताती हूँ, पूरी फॉलो करिएगा, आखिरी तक आप वीडियो देखेगा तब जाके समझ में आएगा कि ये कैसी बनेगी दही इस समर में और ठंडी ठंडी दही। चाहे आप लस्सी बनाए, चाहे आप छाछ बनाए, चाहे घर में खाइए, रोज़ इस समय लोग दही पसंद करते हैं, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है दही जमाना। बहुत लोग अच्छे से जम नहीं पाता है। तो ये देखिए मैंने ना दूध ले लिया है, दूध मैंने लिया है दो लीटर। दो लीटर दूध में मैंने ना यहाँ लिया है चार चम्मच मिल्क पाउडर और चार चम्मच मिल्क पाउडर में इसी में से दो कलछुल में निकाल लूँगी, दो चम्मच बड़ी चम्मच से मैंने मिल्क, और उसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी, एक पेस्ट जैसे रेडी कर लेंगे। जैसे एक उबाल आता है, मेरे दूध में एक उबाल आ गया, जैसे एक उबाल आता है मिल्क पाउडर जो मिला के रखे वो हम डाल डाल और इसी हांडी में आप गर्म करिए और इसी में जमाइए। और हाँ, इस समय आप हांडी लाइन हो तो कम से कम 24 घंटा पानी में भर के उसको डुबो को छोड़ दीजिए। जब 24 घंटा अच्छे से भिगो जाएगा उसके बाद पानी भर के छोड़ दीजिएगा, उसके बाद पोंछ के सुखा के इस्तेमाल करिए। तो मैं इस समय ना मतलब पूरी दही में जमाती हूँ, गर्मियों में पूरी मतलब कि मिट्टी के बर्तन में ही जमाना पसंद करता हूँ। तो इस समर में आपको आज दही जमाना सिखा रही हूँ। तो जैसे एक उबाल आ गया, मैंने इसमें डाल दिया मिल्क पाउडर, इसे अच्छे से एक दो और उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद पूरी ठंडी हो, मतलब ठंडी हो जाना चाहिए, नॉर्मल नॉर्मल गर्मी में रूम टेम्परेचर, उंगली भी ना हो, जैसे लोग बोलते उंगली बर्दाश्त कर, नहीं, रूम टेम्परेचर हो, करेक्ट यही इसकी है बनाने की तरीका, यानी दही जमाना। तो दो लीटर के हिसाब से मैंने दो चम्मच डाला यहाँ शक्कर, आप एक लीटर के हिसाब से एक चम्मच डालना बस, और उसे मिक्स करना। और ये है दही। दही जमाने की मेन तरीका, उसकी पानी नहीं चाहिए, ऊपर की थिक चाहिए। मैं छन्नी में निकाल के इसे रख दी थी, उसके बावजूद भी इसमें से पानी निकला है। तो एक मतलब चम्मच से भी आधी चम्मच, ज़्यादा दही नहीं चाहिए, आधी चम्मच दही चाहिए, वो भी ऐसी थिक। छन्नी पर रख दीजिए, पूरी पानी निकल जाए, उसके बाद जो ऊपर की थिक बचती है उसी से आपको दही जमाना है। दही बहुत लोगों को मतलब इस समय गर्मी में अच्छे से नहीं जम पाती है। तो मैंने बताया ना, रूम टेम्परेचर का दूध होना चाहिए, हल्का मतलब हो गुनगुना तो चलेगा, पर उंगली बर्दाश्त करने के बहुत लोग बोलते हैं वैसा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका पानी अलग हो जाएगा और दूध अलग। इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया, उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि दही पूरी दूध में मिक्स हो जाए। इसके बाद इसे ना ढक देंगे। और मैं रात में जमा रही हूँ, गर्मी में जब अप्रैल हो, मई हो, जून, इस समय ना दही जमाना आप भी, मतलब कि पूरी गर्मी पड़ रही हो जहाँ, तो रात को दस से ग्यारह बजे आप दही जमाइए। तो मैं रात को दही जमाई हूँ यहाँ पर। इसके बाद पूरी मैं सिल्वर फॉल लगा दी ताकि कहीं से भी इसको हवा ना आए।
और मेन टिप्स यही है, मेरे पास जो भी खास खास टिप्स था मैंने दही जमाने में दिखा दिया। और ठंडी में कैसे दही जमाते वो भी मैंने वीडियो डाल दिया था, पहले ही ठंडी में डाला था जब मकर संक्रांति आई थी तब। तो देखिए पूरी सिल्वर फोर लगा दी गर्मी में, ऊपर एक प्लेट रख दी, उसके ऊपर एक बर्तन, और रात को मैं ग्यारह बजे दही जमा रही हूँ। ये टाइम आपका होना चाहिए, दिन में नहीं, गर्मी में दिन में दही मत जमा। उसके बाद जस्ट मैं सुबह आपको दिखा रही हूँ, जैसे सुबह होती है पहले सबसे पहले मैंने आपको दिखाया वीडियो बना के कि मेरी दही जम गई है, इसको ज़्यादा टाइम नहीं देना है, सात आठ से घंटे से ज़्यादा नहीं। और जैसे दही जम गई, देखिए ये घर का दूध है मेरे, मतलब थैली का पैकेट का होता ना फुल फैट तो और अच्छा जमता। तो ये घर का मेरे दूध है, जो नॉर्मल लेते हैं दूध वाले से वो दूध है। इसके बाद मैं फ्रिज में रख दूँगी। फ्रिज में जितने रात में आठ आठ घंटा था वैसे आठ घंटा मैंने फ्रिज में रखा और ये फटाफट हो गई हमारी दही जम के। इसी दही से मैं आपको लस्सी का वीडियो दूसरे दिन दूसरे दिन दिखाऊंगी, आप देखना जरूर वो वीडियो, बहुत यमी लस्सी है। यही दही जमाना है, आप दही जमाइए।